इस नूज इस ब्राट चुबाई पीठी वाई पर इन्होंने बधाई दी है उन्होंने कहा यह सरदार पटेल विशव विद्याले के लिए एक बड़े गर्व का विशे है और उनकी इस उपलब्धी का लाभ निश्चित रूप से विशव विद्याले के छात्रों को मिलेगा मेरा नाम लखवीर सिंग है और मैं कमिस्टी डिपार्टमेंट में एसोसेट प्रोफेसर हूं सरदार पटेल उनिवेस्टी में और चेर्मेन अफ़ दिपार्टमेंट तो मुझे यह बताने में खुशी हो रही है कि this year again my name listed world's top 2% scientist by Stanford University as well as elsewhere तो जो मेरी research है actually we are developing large scale bioreactor systems which can produce hydrogen which can produce alternative energy तो अभी जैसे recently our honorable यह जो मेरा काम है एक उस दिशा में एक चोटा सा प्रियास है हाइडरोजन मेशन की प्लानिंग की तहत और यह जो सेलेक्शन है यह टॉप टू परसेंट में इसकी जो सेलेक्शन होती है यह जूरी मेंबर्स जो हाइड ली टॉप साइन्टिस्ट है बाय स्टैनफहोरी और युटी उनिवेस्टी उनके जो मेंबर्स है बेस्ट ऑन क्वालिटी नुबर ऑफ पर्लिकेशनास based on citations per year उसके बेस पे ये top जो percent, two percent scientist list निकलती है उसके बेस पे निकलती है तो अभी जैसे सर्दार पटेल उनिवस्टी से मेरा अभी हम जैसे just a new university है तो मेरे ख्याल से ये काफी motivate करेगा students को में भी faculty को और इस list में हमाचल से जैसे हमारी शिमला उनिवस्टी है वहाँ से भी दो professors उनका नाम आया है एक Central University दर्मशाला से आया है तो I think it's a big achievement for me और में भी ये कुछ हमारे जो अभी young students है, PhD students है, उनको भी motivate करें यंग faculty को भी motivate करें, आगे कुछ अच्छा काम दन्यवाद हमाचल परदेश के अंदर स्थापिद जो हमारा दूसरा सामाने विश्विद्याले खुला है, सरदार पटेल विश्विद्याले, उसके लिए बहुत हर्ष का विशय है कि अभी जो दो दिन पहले ही स्थाइनफर्ड विश्विद्याले जो कालिफॉनिया यूएस में है, उसके द्वारा जो विशिष्ट और प्रतिष्थित बैग्यानिकों की सूची जो जारी की जाती है, उसके जो दो प्रतिशत साइंटिस्ट में हमारे विश्विद्याले के जो रसाइन शास्त अगा देक्ष है, डॉक्टर लखवीर सिंग जी, उनका नाम इस सूची में शामिल हुआ है, और वो इस दो प्रतिशत की सूची में उन्होंने अपना नाम बनाया है, और ये लगातार दूसरे वर्ष ऐसा हुआ है, और लखवीर सिंग जो है, हमारे जो केमिस्ट्री विभ जो उनकी पब्लिकेशन्स है, उनने सौ से ज्यादा प्रतिश्थित पत्रिकाओं में अपने शोध को प्रकाशित किया है, जिसमें खास तोर पे जो ये पूरा 2% जो साइंटिस्ट का जो विशिष्ट वैग्यानिकों की जो सूची तियार होती है, इसमें खास तोर पे जो स स्टाइनफरड विशिवधियाले के लिए है, उनने सौची को जारी करता है, और वरतमान में भारत से कनल मिलाकर एसे, 1000 से भी कम ऐसे साइंटिस्ट इस सुची में शामिल होते हैं, और हमारा एक नवदित विशिवधियाले है, उसमें खास तोर पे इस नवदित का एक जो डिशुर्टीरिया रहता है कि जो उनके प्रकाशन है उसकी साइटेशन कितनी है इनकी अभी तक जो है चार हजार के लगभग साइटेशन और जो है इंडेक्स और आई इंडेक्स है वो भी भी भूत उतकृष्ट रहा है जिस वजा से ये इस दो प्रसंट सूची मे उनका नाम आए है, इवन जो हमारा हिमाचल परदेश विश्य विडालया है, जो की पचास वर्स से अधिक पुराना हैं, वहां से भी किवल दो ऐसे प्रफेसरों का नाम इस सूची में शामिल हुआ है और हमारे अभी की सूची में, इवन इस विश्य विद्याले में अभी पिछले मास तक रहे हमारे दीन, उनका भी नाम शामिल है, इस रिष्टी से सरदार पतिल विश्य विद्याले से प्रोफेसर दीपक पठानिया और डॉक्टर लखवीर, इन दोनों का नाम इस सूची में सनका प्रोफेस टूरव लखवीर, बार दोना नाम शामिल को बाक्षवेस लुग्टी जाले विद्ये Рची का से स्थर्त बार्दिए लगवीर, स्थर्टपन हैं दोना च्रय ची बार्दिए लगवें थाति जाफ़ीर से प्रोफेसर लुगज़ेश्य चीज़े हैं इस ल अबैस कि खेरत हैं उसम्हारnityख तरो य्विरख अबरएट अवाराद अश्रओ अजैने अविरू और अचली टोब'RE पेर रखुतितैंगेरे टी आपूज़ जा ब कर 여자 तो अबर बादेख एंट इंवारो गुट गुटाओ अश्रोंज़र पर अजुन दिवेही माचुल टीवी के लिए मंडी से विपलव सक्वानी के रिपोर्ट P3Y का आर्थ है परमजी, परप्र, परमयोग पहलापी, परमयोग परमजी और उनकी अद्रिश्य पावन शक्ती जो की पूर्ण व्यवस्था की आत्मा है दूसरा P, परप्र, शरीर है इच्छाएं पूर्ण होती है विपत्ती, विलीन होती है तीसरा P, परम और वाई से योग परमयोग, मन है उससे, मन की शांती मिलती है P3Y, एक पूर्ण व्यवस्था है व्यवस्था की सुरक्षा से सभी मिलता है चीनी खाओ मिठास का अनुभवलू पीथरी वाय करों पीथरी वाय से होने वाले सुख का अनुभवलू अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें आठ दो एक नौनो आठ पांच तीन चार चार या साथ शून्य एक आठ आठ पांच आठ साथ चै शून्य या फिर आठ दो एक नौन चार चार दो चार शून्य पांच